लाइव कोन सेंस वीटमिन D3 with K2 डाइटरी सपलीमेंट सोफजल के बेनीफिट्स की बात करेंगे यह बोन को इंप्रूब करने के लिए हार्ट फंक्संग को इंप्रूब करने के लिए इम्यून हेल्थ के लिए नेरो हेल्थ के लिए ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत ही जरूरी होता है जिन लोगों में विटमिन D3 की डेपिसेंसी होती है तो उन लोगों को ये दिया जाता है साथ मेज में K2 भी डाला जाता है यह bone health के लिए अच्छा रहता है bone से जुड़ी समस्याओं में हड़ियों का कमजोर होना calcium की कमी calcium का absorption की कमी हड़ियों का खोखलापन arthritis कठ्या जैसी समस्या में इसको दिया जा सकता है और brain को improve करने के लिए depression, anxiety, चलचलपन नेंद की समस्या में इसको दिया जा सकता है इसके अलावा नस्वे कमजोर होना नरव कमजोर होना हाथ पैरों में नरव को मजबूत बनाने के लिए इसे दिया जा सकता है एंड इम्यून हेल्थ के लिए मेटाबोलिजम के लिए अच्छा काम करता है हार्ट फंक्शन के लिए अच्छा काम करता है इसे डोक्टर की सला से देना चाहिए मतलब ले पेसेंट को देना चाहिए या खुछ से ले रहे हैं तो डोक्टर से सला जरूर ले आज की वीडियो म नहीं